साथियों, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में फाइनेंशियल फॉर्मूले के अंतर्गत आज हम सीखेंगे नॉमिनल फॉर्मूला। नॉमिनल फॉर्मूला क्या होता है, ये क्या डिस्प्ले करता है, हम किस प्रकार इसका यूज करें। इसके अलावा हम नंबर ऑफ पीरियड भी जानेंगे कि नंबर ऑफ पीरियड हम किस प्रकार निकालें। ये सारा इस वीडियो में सीखने के लिए अंत तक बने रहेगा। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मनोज कुमार और आप देख रहे हैं computer Gyan Guruji चैनल। तो चलिए सीख लेते हैं। नॉमिनल फॉर्मूले का डिस्क्रिप्शन होता है return the annual nominal interest rate. तो जो भी रेट हमारे पास दिए होते हैं ये ईयरली होते हैं। ये मैंने आपको जब मैंने पीएमटी और आईपीएमटी फंक्शन भी करवाए थे उस दौरान भी बताया था। तो ये भी आपका कंफर्म हो जाएगा कि ये ईयरली होते हैं या मंथली होते हैं जब हम नॉमिनल फॉर्मूला कैलकुलेट करेंगे। बेसिक तौर पर समझें तो ये आठ परसेंट इंटरेस्ट हमारा ईयरली है, यानी कि एक मुश्त साल का, इसको एनुअल इंटरेस्ट कह सकते हैं। और हमने इसको क्वार्टरली करना है तो कंपाउंड पीरियड हमारे हो गए चार, यानी कि चार क्वार्टर हो गए। तो क्वार्टरली ये इंटरेस्ट कितना कैलकुलेट होगा? यदि ईयरली आठ परसेंट हो रहा है तो क्वार्टरली कितना हुआ, या फिर वन थर्ड हम करें तो कितना हुआ, या हाफ ईयरली करें तो कितना इंटरेस्ट हुआ। इस तरह से हमने देखना होता है, तब हम यूज़ करते हैं नॉमिनल फॉर्मूला का। तो सिंपली हम यहाँ पे यूज़ करते हैं नॉमिनल, ब्रैकेट स्टार्ट करेंगे तो सबसे पहले पूछ रहा है इफेक्ट रेट। इफेक्ट रेट हमारे पास यहाँ पे, यानी कि ईयरली जो हमारा इंटरेस्ट रेट है वो होगा हमारा इफेक्टिव रेट, इसको इफेक्ट करना है। कोमा यूज़ करेंगे। अब पूछ रहा है एन पी ई आर वाई, यानी कि number of period per year, या फिर नंबर ऑफ कंपाउंडिंग पीरियड भी हम इसको कह सकते हैं। तो वो हो गया हमारा ये। हमने क्वार्टरली चेक करना है कि हमारा इंटरेस्ट रेट कितना हुआ। सिर्फ ब्रैकेट क्लोज करेंगे, एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे देखो डेसिमल में आ रहा है, इसको हम परसेंटेज में कर सकते हैं या फिर डेसिमल कम कर देंगे तो हमारा आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट, या इसको हम परसेंटेज में करके देखें तो हम इसको करते हैं परसेंटेज में तो सेवन पॉइंट सेवन सेवन परसेंटेज ये क्वार्टरली इंटरेस्ट रेट हो गया इसका। ठीक है, ये नॉमिनल, इसको हम नामात्र इंटरेस्ट रेट बोल सकते हैं। अब इस फॉर्मूले को मैं नीचे तक ड्रैग कर लेता हूँ और फिर आपको समझाता हूँ। अब देखिए यहाँ पे जो टेन परसेंट इंटरेस्ट रेट था हमारा एनुअल एक साल का था, अगर हम इसको वन थर्ड के हिसाब से करते हैं तब हमारा ये रेट पड़ेगा नाइन पॉइंट सिक्स एट परसेंट। इसी प्रकार इसमें नीचे आएंगे तो यहाँ समझ में आएगा। देखो मैंने चार रेट ले रखे हैं बारह परसेंट के, ईयरली देखो ऐसे कैसे आ गया कंप्लीट बारह परसेंट। अब समझ में आ गया कि जो रेट हमारा यहाँ पे दिया होता है वो ईयर का होता है। अगर हमने एक मुश्त ईयरली चेक करना है तो सेम टू सेम कितना आ गया बारह परसेंट। हाफ ईयरली देखना है तो उसको दो भागों में डिवाइड करेंगे, वो पड़ेगा ग्यारह पॉइंट छः छः, क्वार्टरली ग्यारह पॉइंट पाँच पाँच और क्वार्टरली नहीं, ये वन थर्ड और क्वार्टरली है ग्यारह पॉइंट चार नौ परसेंट। क्लियर हो गया, समझ में आ गया। अब मैं बताता हूँ आज का बोनस फॉर्मूला। देखिए, हमने आपको पीएमटी निकालना बताया था, हमारे पास प्रीमियम दे रखा है कि प्रीमियम हो सकता है, लोन अमाउंट हो सकती है, आपने कोई हाउस लोन ले रखा है या आप कोई गाड़ी या बाइक परचेज करते हैं, आपकी डाउन पेमेंट देने के बाद जो आपका लोन बच गया वो हम मान लेते हैं यहाँ पे दस लाख, उस पर इंटरेस्ट हो गया आठ परसेंट या ईयरली माना जाएगा और ये हमने पाँच साल में चुकाना है। तो उसकी जो किस्त है वो कितनी बनी ये हमने आपको निकालना बताया था। मैं एक बार फिर से करता हूँ। हम करेंगे पीएमटी ब्रैकेट स्टार्ट। सबसे पहले पूछ रहा है रेट, रेट है हमारा ये आठ परसेंट, ये ईयरली है तो हम करेंगे डिवाइड बाई ट्वेल्व, मंथली हो गया, कोमा नंबर ऑफ पीरियड पाँच साल के लिए, तो इसको हम मंथली बनाएंगे इसको भी, तो हम कर देंगे मल्टीप्लाई ट्वेल्व, कोमा पीवी, पीवी हमारे पास ये दे रखी है यहाँ पे मंथ के एंड की या स्टार्टिंग की। अगर हमने मंथ के स्टार्टिंग का इंटरेस्ट जोड़ के चलना है तो जीरो यूज़ करेंगे, एंड का जोड़ के चलना है तो वन यूज़ करेंगे, ब्रैकेट क्लोज और एंटर प्रेस करेंगे तो कितना आ गया दो हज़ार सत्ताईस रुपये पैंसठ पैसे पर मंथ हमारी किस्त हो जाएगी। क्लियर। लेकिन हमारे पास यहाँ पे नंबर ऑफ पीरियड हमको नहीं पता है, हम मान लेते हैं ये हमको नहीं पता है, मैं इसको कर देता हूँ रेड, यहाँ से कंप्लीटली हम रेड कर देंगे। हमने निकालना है कि भाई हमारे पास लोन अमाउंट इतनी है, आठ परसेंट इंटरेस्ट के हिसाब से हमारी किस्त बनी है दो हज़ार सत्ताईस रुपये पैंसठ पैसे की, तो ये कितने साल में या कितने महीने में हमको देने होंगे। तो हमको क्या निकालना है, हमको नंबर ऑफ पीरियड निकालने हैं। तो इतनी मंथली किस्त के हिसाब से हम ये लोन कितने दिनों में या कितने सालों में चुकता कर देंगे, उसके लिए हम निकालेंगे नंबर ऑफ पीरियड और हम फॉर्मूला यूज़ करेंगे उसके लिए हम करते हैं यहाँ पे यूज़ इक्वल टू एन पर ब्रैकेट स्टार्ट करेंगे। पहले पूछ रहा है रेट, रेट हमारे पास है डिवाइड बाई ट्वेल्व, कोमा यूज़ करेंगे, पीएमटी हमारे पास यहाँ पे आ चुकी है, कोमा यूज़ करेंगे, पीवी ये दे रखी है। क्लियर, ब्रैकेट क्लोज करके एंटर प्रेस करेंगे तो कितना आ गया यहाँ पे उनसठ यानी कि साठ दिन। यहाँ से हम डेसिमल डिक्रीज कर देते हैं, साठ दिन नहीं साठ महीने। इसको अगर हमने साल में कन्वर्ट करना होगा तो वापस हम यहाँ पे आएंगे एफ टू करेंगे और करेंगे डिवाइड बाय ट्वेल्व और एंटर प्रेस करेंगे तो क्या आ गया वही पाँच साल। यहाँ पे कितना था पाँच साल। अगर हमने पीएमटी निकाला हुआ है छः साल के लिए, यहाँ पे हम करते हैं छः साल, तो यहाँ पे क्या दिखा रहा है छः साल। आपका क्रॉस चेक भी हो गया। क्लियर। तो आज के वीडियो में इतना ही, नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ फिर से मिलेंगे। ये वीडियो आपको कैसा लगा ये हमें कमेंट्स में बताएं। हमारे वीडियोस को अपने दोस्तों में शेयर करें, हमें लाइक करें और यदि नए हैं आप हमारे चैनल पे तो हम सब्सक्राइब भी जरूर करें।